नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अमर और स्वागेता आपका आज की इस वीडियो में दोस्तो आज मैं आप लोगों को करके दिखाऊंगा इको स्पोर्ट का हेडलाइट टेस्ट अभी ये मैंने नई गाड़ी पर्चेस करी है काफी सारे लोगों को मालूम है जो चैनल से जुड़े हुए है और बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी के भई ये इस गाड़ी का हेडलाइट टेस्ट भी करके दिखाऊ तो इस गाड़ी के अंदर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा आती है हेलोजन हेडलाइट और ये हमारे पास नेक्सोन है मेरे कजन की है इस गाड़ी के अंदर भी आपको हेलोजन हेडलाइट आती है ये 2018 मोडल है तो मुझे लगा इन दोनों गाड़ियों का कमपेरिजन करना चाहिए क्योंकि वैसे भी ये नेक टू नेक कॉम्पेटिशन की गाड़ियां है अब जो हमारे घर पे सोनेट है सोनेट के अंदर भी हेलोजन हेडलाइट आती थी लेकिन मैंने उसके बल्ब चेंज करा दिये थे तो उसकी रोशनी अभी बहुत ज़ादा है अगर मैं उससे कमपेरिजन करूंगा तो वो एक प्रोपर कमपेरिजन नहीं बनेगा अब क्योंकि इन दोनों में सेम हेडलाइट है सेम बल्ब है तो इस से मैं आपको काफी क्लेर आइडिया दे सकता हूँ कि इसकी गाड़ी की हेडलाइट कैसी है एकवेसपोर्ट की और कैसी है नेक्सोन की दोनों का इसी में अभी यहाँ पर जो रोड है मैं आपको दिखा देता हूँ, बिल्कुल यहाँ पे अंधेरा है और दोस्तों मैं यह comparison भी कैसे करूँगा कि यहाँ पे बिल्कुल अंधेरा है, सामने एक दिवार है जो कि मुझे से काफी दूर है, यानि कि 100 मिटर से भी ज़ादा अभी हम दोनों गाडियों के low beam, high beam दोनों चेक करेंगे one by one दोनों गाडियों की headlight own करेंगे और फिर एक साथ भी मैं आपको own करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि कैसा कुछ throw है अब कोई वैसी तो मेरे पास machine है नहीं headlight test करने की लेकिन जो सामने इसमें दिवार है उस दिवार से आपको idea होगा कि throw कैसा है गाडि की headlight का तो दोस्तो वीडियो आयंट तक जरूर देखेगा तापकी आपको एक proper idea मिल सके कि अगर आप eco sport का चाहे base variant खरीदें चाहे इसका trend variant खरीदें दोनों में same headlight आती है कि कैसी कुछ आपको throw मिलने वाला है और दोस्तो ये जो nexon है चैनल के उपर इसका ये petrol में है इसका tank to tank mileage test की video भी already डेली हुई है ownership preview भी इसका पड़ा हुआ है आप चाहे तो वो दोनों भी जाके देख सकते हैं फिलाल इस video को शुरू करते हैं और check करते हैं कि कैसी कुछ इनकी दमदार headlight है दोस्तो पहले हम आपको दिखाऊंगा exterior से कि कैसा कुछ throw आता है गाड़ी का पहले हम nexon का low beam on करेंगे दोस्तो आप बिल्कुल clearly देख सकते हैं nexon के अंदर halogen headlight है और यह इस गाड़ी का low beam है अभी हम nexon की बंद करने से पहले एक बार eco sport की on करेंगे low beam दोस्तो मैं थोड़ा सा दूर चला जाता हूँ एक बार आपको idea दिखाता हूँ यहाँ से आपको जो फर्क महसूस होगा वो देखने का पते चलेगा कि brightness level किस का high है कि लियर आ रहा है कि कौन सी गाड़ी की headlight की जो brightness है वो high है अभी हम इनको लगाते है high beam पे eco sport के headlight करते हैं बंद और nexon की headlight करते है high beam open दोस्तों nexon का भी high beam open है अब हम करते है eco sport की headlight on और इसका high beam अब eco sport भी high beam पे है और nexon भी मैं बिल्कुल center में खड़ा हो जाता हूँ और आप लोगे को दिखाता हूँ फिलाल ये तो होगे exterior से अब मैं जाता हूँ इन गाड़ीों के बीच में जो space है वहाँ पे और आपको दिखाता हूँ इनका one by one throw अभी दोनों की headlight करते हैं बंद तो दोस्तो अभी मैं है ना गाड़ी के बिल्कुल center में आ चुका हूँ और सबसे पहले हम nexon की headlight on करेंगे low beam पर और मैं आपको दिखाऊंगा सामने दिवार है वहां तक ये टक्कर मारती है या नहीं दोस्तो ये nexon की headlight on है low beam पर और जो इसका headlight leveler है ये बिल्कुल अभी high पर है आरीन high पर है ना ये ठीक है अभी आप इसका high beam open करो दोस्तो आप difference देखो अभी इसको फिरसे में low beam पर लगाता हूँ तो इतना difference है high beam पर और low beam पर खेर मैं suggest नहीं करता किसी को भी high beam पर गाड़े drive करने को अभी eco sport की headlight करते है own और मैं आपको दिखाता हूँ कि eco sport का low beam कैसा है nexon की बंद कर ले दोस्तो ये eco sport का low beam है और विशाल इसका leveler कितना है ये बिल्कुल high level पर है इससे ज़्यादा अपर ये नहीं जाने की इसका high beam open करो दोस्तो ये इसका high beam open है फिलाल इसको low beam पी लेते हैं तो आप देखो जो रोशनी का आपको idea औरा होगा वहाँ पर एक छोटा खंबा है खंबे पर तक रोशनी जा रही है बिल्कुल center में गाड़ी नहीं है दोनों एक एक किनारे पर है एक दूसरे किनारे पर है क्योंकि इतनी जो wider जो है वो road यहाँ पर नहीं है तो ऐसी कुछ आपको brightness यहाँ पर देखने को मिलती है अब मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी के अंदर जाके तो अभी जो camera angle है वो बिल्कुल driver steering पर है तो आप देखो जब आप गाड़ी को driving position पर रहोगे तो ऐसा कुछ आपको level देखने को मिलेगा अभी इसको high beam पर लगाते है ठीक है दोस्त अब मैं आपको दिखाता हूँ next phone में जाके कि next phone पर जब low beam रहेगा driver position पर तो कैसी कुछ रोस नहीं रहेगी अब इसको high beam पर लगाते हैं ठीक है low beam पकड़ लो अब एक बार final करते हैं और मैं जाता हूँ दोनों गाड़ीों के पीछे दोनों गाड़ी बंद कर लो अब next phone का low beam open करना बंद कर ले एको स्पोर्ट का low beam ठीक है बंद कर ले दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों ही गाड़ीों का जब आप low beam पे level high करते हैं और low करते हैं पहले मैं आपको next phone का दिखाऊंगा अभी next phone का जो angle है वो बिल्कुल high पर आप इसको low पर करते हैं आप देख सकते हैं धीरे धीरे वो पास आ रही है light यह बिल्कुल lowest है और इतनी रोश्रेश में मिल रही है फिलाल अब दिखाता हूँ मैं आपको इको स्पोर्ट का यह इको स्पोर्ट का बिल्कुल high है और इसको अभी low पर करते हैं ठीक है दोस्तों अगर मैं वीडियो का अब conclude करूँ और दोनों ही गाड़ी की एक बार headlight on कर लेते हैं low beam पर बिल्कुल high level लगाके दोनों ही गाड़ीों की आरी ने इसकी भी उनकर दोस्तों यह इन दोनों गाड़ीों की headlight test था जो मैंने आपको दिखाया है और अगर मैं यहाँ पर conclusion की बात करूँ तो मुझे दोनों ही गाड़ीों की same headlight लग रही है फर्क यहाँ पर महसूस नहीं हो पा रहा दोनों गाड़ीों की मैं यह कह सकता हूँ के equal है मतलब ना किसी की जादा है ना किसी की कम है दोनों की same level पर जा रही है और अब आपको इनका दोनों का एक साथ high beam भी दिखा देता हूँ यह इन दोनों का high beam है और single single भी high beam दिखा देता हूँ इको स्पोर्ट की बंद करना यह नेक्सोन का high beam है यह इको स्पोर्ट का high beam है तो दोस्तों यह दोनों का headlight का test था जो मेरे को आप लोगों के साथ share करना था अगर आप इन दोनों गाडियों की और भी वीडियो चैनल के उपर जाके देखना चाहते हैं तो आप जाके चेक कर सकते हैं मैं आई बेटन में लिंक दे दूंगा आप वहाँ से जाके देख सकते हैं और मेरा conclusion यह है कि दोनों गाडियों की headlight जो है के corner पे है और यहाँ पे थोड़ा पेड़ पे उपर जादा थो जा रहा है इधर से area थोड़ा clear है तो दिवार पे रोशनी आसानी से जारी है फिलाल दोस्तों आज की वीडियो में यही सब बाते थी अगर आपको कोई और भी test देखना है इन दोनों ही गाडियों में से क्योंकि हमारे परिवार में यह दोनों ही गाडियां available है नेक्सोन पेट्रोल में है वैसे यह और यह EcoSport डीजल में है तो अगर आप कहोगे तो मैं और भी वीडियो आप लोगों के लिए बना दूँगा यह वीडियो थोड़ी लंबी हुई है बट detail में है और headlight एक important part है आज के time में क्योंकि मैंने देखा है जादतर लोग features तो देखते हैं पर crater जैसी गाडियों के headlight इस level की नहीं है जिस level की यह दोनों गाडियों में headlight है यानि कि उसकी इससे कमजोर है तो दोस्त अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा, channel को subscribe कीजेगा channel को subscribe करना बिल्कुल free है मिलते हैं अगली वीडियो में वीडियो end तक देखने के लिए thank you very much